हेलो फ्रेंड्स, गुड इवनिंग। स्वागत है आप सबका SHIVKRUPA CLASSES पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग SSC MTS व हवलदार एग्जाम 2024 के शिफ्ट में पूछे सकने वाले most important GK GS miscellaneous व current affairs के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। दोस्तों, आपके एग्जाम्स में जीके जीएस मिससेलेनियस व current affairs के जितने भी टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जाने हैं उन सभी टॉपिक्स को कलेक्ट करके टू जेड एक एक क्वेश्चन व एक एक फैक्ट चुन चुन के डाला गया है। इसके अलावा आपके प्रीवियस ईयर एग्जाम्स के प्रश्नों को भी शामिल किया गया है। साथ में एक्स्ट्रा फैक्ट को पूरी तरह से कवर करने का प्रयास किया गया है। तो दोस्तों, आप लोग इन्हें कॉन्सेंट्रेट होकर सॉल्व करें। क्वेश्चंस कम सॉल्व होने पर पुनः प्रश्नों का रिवीजन करें ताकि SSC MTS व हवलदार एग्जाम 2024 में आप लोग जीके जीएस मिससेलेनियस व current affairs के टॉपिक से अच्छे से अच्छा स्कोर कर सकें। ध्यान रखें दोस्तों, आपके एग्जाम में आपका पूरा जीके यानी कि हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, आपका पूरा मिससेलेनियस यानी विविध का चैप्टर, पूरा आपका जीएस यानी कि जनरल साइंस व current affairs, इन सभी टॉपिक्स का अच्छा खासा वेटेज है। 75 नंबर्स के क्वेश्चंस आपके इन सभी टॉपिक्स से पूछे जाएंगे, जहां से आपकी फाइनल मेरिट बनेगी। तो चलिए दोस्तों, ज़्यादा समय न लेते हुए हम लोग इन सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को सॉल्व करना शुरू करते हैं। दोस्तों, क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, लक्ष्मी नारायण अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया? रिसेंटली करंट से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बिल्कुल आपके ट्रेंड में है, आपके लेवल में है। क्वेश्चन है हमारा, लक्ष्मी नारायण अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार 2024 से किसे सम्मानित किया गया? करेक्ट आंसर होगा प्यारेलाल शर्मा को। अब चूंकि दोस्तों करंट से हमारा क्वेश्चन आया हुआ है तो इस टॉपिक से जितने भी क्वेश्चंस बनते हैं अधिकांश प्रश्नों को हम लोग यहीं पे कवर करेंगे। यही हमारे प्रिपरेशन की स्ट्रेटजी है दोस्तों कि जिस भी टॉपिक्स को हम लोग उठाएंगे उस टॉपिक्स के अधिकांश प्रश्नों को पूरे एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ वहीं पे कवर करेंगे। ध्यान दीजिएगा दोस्तों, आप लोग सारे क्वेश्चन सिलेक्ट रखे गए हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो यानी कि पीआईबी की प्रधान महानिदेशक कौन बनी है? करेक्ट आंसर होगा शेफाली बी शरण। आपके हर टॉपिक से दोस्तों यहाँ पे क्वेश्चन सुपर लगाए गए हैं, आप लोग इन सभी प्रश्नों को पूरी तरह से रिवाइज जरूर करेंगे। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन है आपका, वर्ष 2024 में भारत के नए नौसेना प्रमुख कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा दिनेश कुमार त्रिपाठी। कौन? दिनेश कुमार त्रिपाठी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड यानी कि एनएसजी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा नलिन प्रभात। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग यानी कि एनसीएससी के अध्यक्ष कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा किशोर मकवाना। हर क्वेश्चन को आप लोग पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन है, भारत तिब्बत सीमा पुलिस यानी कि आईटीबीपी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? तो राहुल रसगोत्रा हैं। नेक्स्ट, रेलवे सुरक्षा बल सेवा यानी कि आरपीएफएस के नए महानिदेशक कौन बने हैं? मनोज यादव हैं। अगला क्वेश्चन, भारतीय तटरक्षक बल यानी कि आईसीजी के 25वें महानिदेशक कौन बने हैं? वो राकेश पाल हैं। वह भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र यानी कि बार्क के 14वें निदेशक कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा विवेक भसीन। कौन? विवेक भसीन। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन है दोस्तों, राष्ट्रीय महिला आयोग यानी कि एनसीडब्ल्यू की वर्तमान अध्यक्ष कौन है? रेखा शर्मा है। नेक्स्ट, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण यानी कि जीएसआई के नए महानिदेशक कौन बने हैं? जनार्दन प्रसाद हैं। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक यानी कि नाबार्ड के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो के बी साजी हैं। और विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यानी कि यूजीसी के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो एम जगदीश कुमार हैं। हर क्वेश्चन से आप लोग पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। दोस्तों हम आपको बताना चाहेंगे आपके एग्जाम में जो पचहत्तर नंबर्स के क्वेश्चंस का वेटेज है, जहां से आपकी फाइनल मेरिट बनेगी, इनके पूरे पाठ्यक्रम को हमारे द्वारा 28 पीडीएफ में पूरी तरह से कवर कर लिया गया है और ये पीडीएफ अभ्यर्थियों को दिए जा रहे हैं। इसमें दोस्तों आपका पूरा जीके का पोर्शन आएगा, यानी हिस्ट्री, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, पूरा आपका मिससेलेनियस यानी विविध का चैप्टर आएगा, पूरा आपका जीएस यानी कि जनरल साइंस, पूरा आपका करंट। करंट में दोस्तों आपके पीडीएफ में हम 2023 के जितने इंपॉर्टेंट हो सकते थे वो सारा कलेक्ट करके और 2024 में रिसेंटली 2024 यानी कि जुलाई 2024 तक के करंट को भी पूरी तरह से अपडेट कर लिया गया है। अगला क्वेश्चन हमारा क्या है? अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ यानी कि एआईएफएफ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? करेक्ट आंसर होगा कल्याण चौबे। नेक्स्ट, भारत ने राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार यानी कि भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार यानी कि एनएसए कौन बने हैं दोस्तों या कौन है? तो अजीत डोभाल हैं। नेक्स्ट, नेशनल कैडेट कोर यानी कि एनसीसी के नए महानिदेशक कौन बने हैं? गुरबीर पाल सिंह हैं। वह steel authority of India limited यानी कि सेल के नए अध्यक्ष कौन बने? अमरेंदु प्रकाश। ये हमारे करंट के क्वेश्चन हैं जिनको हम लोग एक साथ कवर कर रहे हैं। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन है किसे आकाशवाणी समाचार के महानिदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो मौसमी चक्रवर्ती है। नेक्स्ट, सूरत डायमंड बोर्स का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? गोविंद ढोलकिया को। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग यानी कि एनसीएससी का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? किशोर मकवाना को। और इंडिया स्टील एसोसिएशन यानी कि आईएसए के नए अध्यक्ष कौन बने? नवीन जिंदल। हर क्वेश्चन से आप लोग पूरी तरह से प्रिपेयर रहेंगे। ये हमारे करंट के क्वेश्चन थे दोस्तों जिनको हम लोग एक साथ कवर किए हैं। आगे बढ़ेंगे, थोड़ा सा यहाँ पे पीडीएफ के बारे में बात होगी दोस्तों, पुनः हम लोग क्वेश्चन की ओर चलेंगे। ध्यान देंगे, चार पीडीएफ लगा हुआ है। सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं SSC MTS हवलदार एग्जाम्स 2024 के बारे में, जिसका ऑलरेडी हम लोग प्रिपरेशन करें। ध्यान देंगे दोस्तों, इसमें जो आपके पचहत्तर नंबर्स के क्वेश्चंस का वेटेज है, जहां से आपकी फाइनल मेरिट बनेगी, इनके पूरे पाठ्यक्रम को हमारे द्वारा ट्वेंटी एट पीडीएफ में पूरी तरह से कंप्लीट किया गया है। ये पीडीएफ अभ्यर्थियों को दिए जा रहे हैं। व्हाट्सअप नंबर आप लोगों के सामने, जहां पर आप जुड़कर पीडीएफ ले सकते हैं। सेकंड पीडीएफ जो हमारे द्वारा अभ्यर्थियों को दिया जा रहा है, ये कंबाइंड पीडीएफ है दोस्तों, इसका नया वर्जन पूरी तरह से रेडी किया गया है। ये पीडीएफ हमारा बिहार एसएससी और बिहार पुलिस कांस्टेबल का हंड्रेड रुपीज़ इसकी भी पेड फीस रखी गई। यूपी पुलिस कांस्टेबल एग्जाम 2024 का नया वर्जन पीडीएफ भी पूरी तरह से कंप्लीट किया गया है। थर्टी थ्री पीडीएफ में इनके पाठ्यक्रम को कवर किया गया है। ये पीडीएफ भी अभ्यर्थियों को दिए जा रहे हैं। और रेलवे वाले एग्जाम्स कई वैकेंसीज लगी हैं, इनके पाठ्यक्रम को भी कंप्लीट कर लिया गया। हंड्रेड रुपीज़ इसकी भी पेड फीस रखी गई। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर।
अगला क्वेश्चन आपका क्या है दोस्तों, गुगली शब्द किस खेल से संबंधित है? तो क्रिकेट से है। किससे? क्रिकेट से। खेल से संबंधित दोस्तों आपके सुपर क्वेश्चंस रहते हैं, सॉरी आपके सुपर टॉपिक्स होते हैं, इसलिए खेल से संबंधित आपके दोस्तों पीडीएफ में बहुत सारी सीटें लगाई गई हैं, ध्यान देंगे आप लोग। क्वेश्चन आया हुआ हमारा, गुगली शब्द किस खेल से संबंधित है? करेक्ट आंसर होगा क्रिकेट से, यानी जो खेल से संबंधित शब्दावलियां हैं। आपका सुपर टॉपिक है, ट्रेंडिंग टॉपिक्स है, सीट आपके सामने सब कुछ पूरी तरह से कवर है, इसी में से क्वेश्चंस बनते रहते हैं और रिपीट होते रहते हैं। अगर आप इस सीट को हमारे पूरी तरह से रिवाइज रखते हैं तो इस टॉपिक से कोई भी क्वेश्चन आते हैं आपके एग्जाम में, ना क्वेश्चन आपसे मिस होंगे और ना ही क्वेश्चन आपसे गलत होंगे। चलिए इस टॉपिक्स को हम लोग कवर करना शुरू करते हैं। क्वेश्चन था गुगली शब्द किस खेल से संबंधित है? करेक्ट आंसर होगा क्रिकेट से। अब एक तरफ प्रमुख खेल शब्दावलियों के नाम है, दूसरी तरफ लोकप्रिय खेल के नाम है। सबसे पहला शब्द है दोस्तों एस, उसके बाद में डबल फॉल्ट, फिर है दोस्तों ग्रिप, फिर clay court, grass court, break point और मैच पॉइंट। जितने इंपॉर्टेंट है सब कवर है। ये सारे शब्द दोस्तों किस खेल में प्रयुक्त किए जाते हैं? तो टेनिस में। Next centre forward, penalty stroke से आप जान गए होंगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट शब्द है। फ्लिप हो गया, स्कूप हो गया, bully most important, push in, ये इतने शब्द दोस्तों हॉकी के खेल में प्रयोग किए जाते हैं। आगे बढ़िएगा, सेंटर है, स्ट्राइकर है, फ्री किक, उसके बाद ड्रिबल है, फाउल है, रेफरी है, ऑफ साइड है और पेनाल्टी शूट है। ये शब्द फुटबॉल के खेल में प्रयोग किए जाते हैं। रिवाइज आप जरूर करेंगे, एक एक क्वेश्चन की कीमत समझने का प्रयास कीजिए। आगे बढ़ेंगे दोस्तों, क्या है आपका वेल्स है, डेड बॉल से आप समझ गए होंगे, फिर गली है, मिड ऑफ है, एक्स्ट्रा कवर है, थर्ड मैन है, गुगली है, चाइना मैन है। ये शब्द क्रिकेट के खेल में प्रयोग किए जाते हैं। फिर दोस्तों वेल्ट है, पंच से आप समझ गए होंगे, फिर हुक है, हैंग ऑन है, हील है दोस्तों, नॉकआउट है, रिंग है, बोलो पंच है और किडनी पंच, जो कि बॉक्सिंग में प्रयोग किए जाते हैं। चेकमेट हो गया, स्टेलमेट हो गया, कैसलिंग हो गया दोस्तों, विशप हो गया, नाइट हो गया, रुकफोल हो गया और ग्रैंड मास्टर जो कि शतरंज में प्रयोग किए जाते हैं। और शटल हो गया, नेट हो गया, स्पेस हो गया, बोर्ड हो गया, हाई सर्विस हो गया, सर्विस ब्रेक जो कि बैडमिंटन के खेल में प्रयोग किए जाते हैं। इतना आप लोग पूरी तरह से क्लियर रखेंगे। बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका क्या है दोस्तों, क्वेश्चन रखा गया है मेसोपोटामिया किस देश का प्राचीन नाम था? तो इराक का। ये भी आपका सुपर टॉपिक है, आपके पाठ्यक्रम में इन सभी टॉपिक से क्वेश्चंस पूछे जाने। सीट आपके सामने सब कुछ पूरी तरह से कवर है, आप इसको रिवाइज रखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन था हमारा मेसोपोटामिया किस देश का प्राचीन नाम था? तो इराक का। अभी एक तरफ वर्तमान नाम दिए गए हैं दोस्तों और दूसरी तरफ पुराने नाम। सबसे पहले जापान की बात की जाए तो इसका पुराना नाम निप्पन था। सूरीनाम का दोस्तों पुराना नाम डच गायना था। हवाई द्वीप का पुराना नाम सैंडविच द्वीप था। नीदरलैंड का पुराना नाम हॉलैंड था। क्या था? हॉलैंड था। सब कुछ पूरी तरह से आप कवर रखेंगे। आगे बढ़िएगा, क्या दोस्तों श्रीलंका जिसका पुराना नाम सीलोन था, ताइवान का पुराना नाम फार्मोसा था, जाम्बिया का पुराना नाम उत्तरी रोडेशिया और जिम्बाब्वे का दूसरे दो, दोस्तों पुराना नाम दक्षिणी रोडेशिया था। दोनों के साथ ध्यान देंगे, जाम्बिया का आपका उत्तरी रोडेशिया और जिम्बाब्वे का दक्षिणी रोडेशिया। हरारे का पुराना नाम सैलिसबरी था, पटना का पुराना नाम पाटलिपुत्र था, संभाजीनगर का पुराना नाम औरंगाबाद, चेन्नई का पुराना नाम मद्रास था। सब कुछ पूरी तरह से आप क्लियर रखेंगे। आगे बढ़िएगा, क्या है आपका? वाराणसी, जिसका पुराना नाम बनारस था। थाईलैंड का पुराना नाम श्याम था, इथियोपिया का पुराना नाम अबिसिनिया था, म्यांमार का पुराना नाम बर्मा था, कोझिकोड का पुराना नाम कालीकट था, पुदुचेरी का पुराना नाम पांडिचेरी था और कोलकाता का पुराना नाम दोस्तों कलकत्ता था। ध्यान रखेंगे आप लोग, सब कुछ आप पूरी तरह से क्लियर रखेंगे। पीडीएफ के बारे में दोस्तों ऑलरेडी बात हो चुकी है, नया वर्जन पूरी तरह से रेडी हमारा। बिहार एसएससी और बिहार पुलिस कांस्टेबल का रेलवे एग्जाम भी रेडी है, SSC MTS भी रेडी हो गया है और यूपी पुलिस कांस्टेबल का नया वर्जन भी पूरी तरह से रेडी है। बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन क्या है? प्रेरी शीतोष्ण कटिबंधीय घास भूमि कहाँ पर विस्तृत है? उत्तरी अमेरिका। आपका ट्रेंडिंग सुपर टॉपिक से ध्यान रखिएगा, अलग अलग ट्रेंड से दोस्तों कई ट्रेंड से यहाँ से क्वेश्चंस आपके पूछे जाते हैं। सीट आपके सामने है, पूरी तरह से आप रिवाइज रखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन था हमारा, प्रेरी शीतोष्ण कटिबंधीय घास भूमि कहाँ पर विस्तृत है? उत्तरी अमेरिका में। अब पहले देखेंगे दोस्तों उष्ण कटिबंधीय घास भूमि और बाद में हम लोग कवर करेंगे अभी दोस्तों शीतोष्ण कटिबंधीय। ये भी दो तरह से पूछे जाते हैं, निम्न में से कौन सा शीतोष्ण कटिबंधीय घास भूमि है, उष्ण कटिबंधीय। उसके बाद में दोस्तों क्षेत्र अलग से कई ट्रेंड से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एनालिसिस करने के लिए, मिलाने के लिए कोड के माध्यम से भी यहाँ पे दोस्तों ऑप्शन आपके एग्जाम्स में दिए जाते हैं। तो सब कुछ आप रिवाइज रखेंगे। एक तरफ है दोस्तों उष्ण कटिबंधीय घास भूमि, दूसरी तरफ संबंधित क्षेत्र हम लोग कवर करेंगे। तो कैंपोस जो है दोस्तों ये ब्राजील में पाया विस्तृत है, ध्यान देंगे। लानोस नामक घास भूमि वेनेजुएला में विस्तृत है। सवाना नामक घास भूमि उत्तरी अमेरिका अफ्रीका में है। पार्कलैंड दोस्तों ये ऑस्ट्रेलिया में है। कहाँ पे? ऑस्ट्रेलिया में। आगे बढ़िएगा, अगला आपका क्या है दोस्तों? फटाना नामक घास भूमि जो कि श्रीलंका में है। ये हमारे तो दोस्तों उष्ण कटिबंधीय घास भूमि और क्षेत्र। अब शीतोष्ण कटिबंधीय घास भूमि देखिए संबंधित क्षेत्र इस तरफ है। प्रेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका रहेगा उत्तरी अमेरिका में है। पंपास नामक घास भूमि क्षेत्र अर्जेंटीना में, स्टेपी यूरेशिया में, बेल्स दोस्तों दक्षिणी अफ्रीका, मोस्ट इंपॉर्टेंट डाउन्स जो कि ऑस्ट्रेलिया में है। पूरी तरह से आप कवर रखेंगे। बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका कहाँ से है? उत्तरी ध्रुव की खोज किसने की थी? करेक्ट आंसर का रॉबर्ट पेरी ने, जो कि अमेरिका से आते हैं, जो महत्वपूर्ण भौगोलिक अन्वेषक हैं, खोजकर्ता। डायरेक्टली क्वेश्चंस बनते हैं। यह चार ट्रेंड से क्वेश्चंस को कवर किया गया दोस्तों इस सीट में। किसने की थी, वो कहाँ के रहने वाले थे, किसकी खोज की थी और कब की थी, चारों चीज़ें आप लोग ध्यान रखेंगे। इसलिए मैं रिवीजन और पीडीएफ के बारे में फोकस करवाता रहता हूँ। एक एक क्वेश्चन की कीमत आप समझने का प्रयास करें। क्वेश्चन था हमारा, उत्तरी ध्रुव की खोज किसने की थी? तो रॉबर्ट पेरी ने, जो कि अमेरिका से आते हैं। अब एक तरफ महत्वपूर्ण भौगोलिक अन्वेषक के नाम है, दूसरी तरफ उनके खोज। सबसे पहले आर एम एंडरसन है दोस्तों, जो कि नॉर्वे से आते हैं। ये दक्षिणी ध्रुव पर पहुंचने वाले प्रथम व्यक्ति थे, यानी दक्षिणी ध्रुव की इन्होंने खोज की थी कब? 1911 में। रॉबर्ट पेरी जो कि दोस्तों अमेरिका के रहने वाले हैं, इन्होंने उत्तरी ध्रुव की खोज की थी 1909 में। नेक्स्ट क्रिस्टोफर कोलंबस की बात की जाए तो पश्चिमी द्वीप समूह की इन्होंने खोज की थी चौदह सौ बानवे में और दक्षिण अमेरिका की खोज की थी चौदह सौ अट्ठानवे में। पूरी तरह से आप रिवाइज रखेंगे। आगे बढ़िए, क्या है दोस्तों? कैप्टन कुक, जिन्होंने हवाई द्वीप समूह की खोज की थी 1770 में। निकोलस कॉपरनिकस निकस जो कि पोलैंड के रहने वाले थे, इन्होंने सौरमंडल की खोज की थी 1540 में। फर्नांडो डी लेसेप्स, जिन्होंने सुएज नहर का निर्माण करवाया था अठारह सौ उनहत्तर में। केपलर जो कि जर्मनी के रहने वाले थे, इन्होंने ग्रहों की गति का नियम की खोज की थी 1600 में। मैगेलन मोस्ट इंपॉर्टेंट, विश्व का भ्रमण अटलांटिक के दक्षिण से इन्होंने प्रशांत महासागर की खोज की थी 1519 में। और वास्को डी गामा आप जानते हैं जो कि पुर्तगाल के रहने वाले थे, केप ऑफ गुड होप होकर भारत आगमन, इन्होंने भारत की खोज की थी चौदह सौ अट्ठानबे में। सब कुछ पूरी तरह से आप क्लियर रखेंगे। बढ़ेंगे हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन कहाँ से दोस्तों? पाक जल संधि की इन दो देशों को अलग करती है तो भारत एवं श्रीलंका को अलग करती है। ये भी आपका ट्रेंडिंग टॉपिक है, सुपर टॉपिक है। किनको किससे अलग करती है, जल संधियाँ कौन सी है और किनको किससे जोड़ती है, सब कुछ पूरी तरह से दोस्तों इसमें कवर है, ध्यान रखेंगे, पूरी तरह से आप इसको रिवाइज करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन था हमारा वो हर टॉपिक्स जहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चंस बने, सब कुछ आपके पीडीएफ में पूरी तरह से कवर है। क्वेश्चन था पाक जल संधि किन दो देशों को अलग करती है तो भारत एवं श्रीलंका को। अब पहले जल संधियों के नाम, फिर किनको किससे जोड़ती है और लोकेशन। मलक्का जल संधि की बात की जाए तो अंडमान सागर को दक्षिणी चीन सागर से जोड़ती है और इंडोनेशिया को दोस्तों मलेशिया से अलग करती है। पाक जल संधि पाक की खाड़ी को बंगाल की खाड़ी से जोड़ती है, भारत को श्रीलंका से पृथक करती है। सुंडा जल संधि जावा सागर को हिंद महासागर से जोड़ती है, इसका लोकेशन इंडोनेशिया में है। कुक जल संधि की बात की जाए तो दक्षिणी प्रशांत महासागर को तस्मान सागर से जोड़ती है, ये न्यूजीलैंड में उत्तरी द्वीप को दक्षिणी ध्रुव से अलग करती है। आगे बढ़ेंगे, अगला आपका क्या है दोस्तों? बेरिंग जल संधि जो कि बेरिंग सागर को चुक्ची सागर से जोड़ती है, अलास्का को रूस से अलग करती है। डेविस जल संधि बेफिन की खाड़ी को अटलांटिक महासागर से जोड़ती है, ग्रीनलैंड को कनाडा से अलग करती है। फ्लोरिडा जल संधि मैक्सिको की खाड़ी को अटलांटिक महासागर से जोड़ती है, संयुक्त राज्य अमेरिका को क्यूबा से अलग करती है। हार्मुज जल संधि फारस की खाड़ी को ओमान की खाड़ी से जोड़ती है, ओमान को ईरान से अलग करती है। हडसन जल संधि हडसन की खाड़ी को अटलांटिक महासागर से जोड़ती है, लोकेशन इसका कनाडा में है। जिब्राल्टर जल संधि भूमध्य सागर को अटलांटिक महासागर से जोड़ती है, स्पेन को मोरक्को से अलग करती है। फार्मोसा दोस्तों जल संधि दक्षिणी चीन सागर को पूर्वी चीन सागर से जोड़ती है, चीन को ताइवान से अलग करती है। इतना आप लोगों को दोस्तों यहाँ से कवर रखने, पीडीएफ के लिए हमारा व्हाट्सअप नंबर लगा है। बढ़ेंगे दोस्तों हम लोग अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन अगला आपका क्या है? भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो नई दिल्ली में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? नई दिल्ली में। क्वेश्चन कहाँ, जो हमारे दोस्तों महत्वपूर्ण इंस्टीट्यूट यानी जो ऑर्गेनाइजेशन संस्थाएं दोस्तों रिसर्च के, वहाँ से क्वेश्चन आपका सुपर टॉपिक्स होता है, डायरेक्टली क्वेश्चंस बनते हैं, आपके एक एक सेट में कई क्वेश्चंस आ जाते हैं। तो दोस्तों जितने इंपॉर्टेंट हैं सब पूरी तरह से इसमें कवर हैं। वन डे एग्जाम्स में इसी में से क्वेश्चंस बनते रहते हैं और रिपीट होते रहते हैं। तो आप इस सीट को पूरी तरह से रिवाइव रखेंगे तो इस टॉपिक से कोई भी क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं ना क्वेश्चन आपसे मिस होंगे और ना ही दोस्तों आपको तुक्का लगाना पड़ेगा। चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन था हमारा, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? नई दिल्ली में। अब एक तरफ भारत के प्रमुख शोध संस्थान है, दूसरी तरफ स्थिति। सबसे पहले केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान जो कि कटक में है, भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान लखनऊ में है, केंद्रीय आलू अनुसंधान संस्थान शिमला में है। उसके बाद में केंद्रीय तंबाकू अनुसंधान संस्थान कहाँ पे है? राजमुंदरी में है। कहाँ पे? राजमुंदरी में। आगे बढ़िएगा, क्या है दोस्तों?
केंद्रीय वन अनुसंधान संस्थान देहरादून में है। भारतीय चीनी तकनीकी संस्थान कानपुर में है। भारतीय लाख अनुसंधान संस्थान रांची में है। राष्ट्रीय डेयरी अनुसंधान संस्थान करनाल में है। केंद्रीय ईंधन अनुसंधान संस्थान जलगोडा में है। केंद्रीय चमड़ा अनुसंधान संस्थान चेन्नई में है। केंद्रीय खनन अनुसंधान संस्थान धनबाद में है। केंद्रीय औषधि अनुसंधान संस्थान लखनऊ में है। कुछ भी आप इसमें से मिस नहीं करेंगे। आगे बढ़िएगा। अगला क्या है दोस्तों आपका, यहाँ पे देखेंगे आप लोग। नेक्स्ट क्या है दोस्तों हमारा, भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान जो कि नई दिल्ली में है। भारतीय पेट्रोलियम संस्थान देहरादून में है। भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण विभाग आपका कोलकाता में है। कहाँ पे है? कोलकाता में है। आगे बढ़िएगा, क्या क्या रहेगा दोस्तों, राष्ट्रीय धातु विज्ञान प्रयोगशाला जो कि जमशेदपुर में है। केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान नई दिल्ली में है। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र आपका ट्राम्बे में है। और लास्ट है आपका भारतीय भूचुंबकीय संस्थान जो कि मुंबई में है। कहाँ पे? मुंबई में। तो ये थे दोस्तों इस सीरीज के टॉप एमसीक्यूज के प्रश्न जिनको यहाँ पे हम लोगों ने सॉल्व किए हैं। उम्मीद है दोस्तों आप सभी लोगों ने सॉल्व किए होंगे और देखे होंगे कि यहाँ से आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। तो दोस्तों इसी तरह के वीडियोस के लिए आप हमारे स्टडी चैनल SHIVKRUPA CLASSES से जुड़ें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि हमारे द्वारा दी जाने वाली सभी वीडियोस आप क्रम से सबसे पहले देख सकें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियोस में। Thanks for watching.